So welcome guys to theinivisibleguru. आज हम पढ़ने वाले हैं ISSUE OF SHARES के Journal Entries को। तो जैसे अगर आपने हमारे प्रीवियस वीडियोस को रेफर किया होगा तो उसके अंदर हमने ISSUE OF SHARES से रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट्स और बेसिक को ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर दिए। आज हम लोग इस, अ, वीडियो के अंदर इसके Journal Entries को पढ़ने की कोशिश करेंगे, एंट्रीज के डेबिट एंड क्रेडिट के इफेक्ट को समझेंगे और आगे हम लोग दो पार्ट में इस पूरे वीडियो को डिवाइड करने वाले हैं। फर्स्ट पार्ट में हम कुछ एंट्रीज को डिस्कस करेंगे और सेकंड पार्ट में हम बचे हुए जो एक्स्ट्रा एंट्रीज होती है उनको भी वहाँ पे रेफर करेंगे। उसके बाद in coming parts we will start with the practical sums also very soon. तो चलिए स्टार्ट करते हैं ISSUE OF SHARES की Journal Entry से। तो यहाँ पे Journal Entry सीखते वक्त आपको किस बात का ध्यान रखना है, आपको इन चीजों का ध्यान रखना है कि हमने यहाँ पर हर Journal Entry को स्टेजेस में डिवाइड कर दिए, ठीक है। तो जैसे 2 3 4 से अलग-अलग हमने स्टेजेस बना दिए और हर स्टेजेस के अंदर हमने कम से कम कितनी एंट्री रखी है, तो हमने हर स्टेज के अंदर दो एंट्री को रखा हुआ है। वैसे भी जब हम कोई Journal Entry in normal text book से भी आप रेफर करेंगे तो वहां पर भी स्टेज फॉर्मेट में दिया हुआ है और हर स्टेज के अंदर आप अज्यूम कर लीजिए कि कम से कम दो एंट्री तो होगी। तो आइए देखते हैं कौन से स्टेज के अंदर कौन से एंट्रीज को याद करके हम आगे सम्स करने में हमें आसानी होगी। तो जैसे कि सबसे पहला स्टेज होता है एप्लीकेशन स्टेज। अब एप्लीकेशन स्टेज के बारे में अगर आपको जानकारी होगी तो जब हम शेयर्स खरीदते हैं तो हमें सबसे पहले जो, अ, मार्केट में जो, अ, इंडिविजुअल्स होते हैं, जो इन्वेस्टर्स होते हैं, उनको सबसे पहला मार्केट के लिए शेयर खरीदने के लिए शेयर्स के लिए अप्लाई करना पड़ता है। तो वहां पे वो लोग कंपनी को एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करते हैं। इसी स्टेज को एप्लीकेशन स्टेज बोला जाता है। अब हमें तो इस पूरे सम को जैसे कि मैंने कहा था कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सॉल्व करना चाहिए, तो कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम ध्यान देंगे तो एप्लीकेशन स्टेज में सबसे पहले जो इन्वेस्टर्स है वो कंपनी में एप्लीकेशन फॉर्म के लिए अप्लाई करते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अप्लाई करते हैं और फॉर्म के साथ, हर एक फॉर्म के साथ वो लोग शेयर से कुछ पैसा भी देंगे। जैसे कि अगर 10 रुपए के फेस वैल्यू का शेयर है, कंपनी उसको 10 रुपए में बेच रही है, तो फॉर एन एग्जाम्पल कंपनी कहेगी कि मुझे दो रुपया, दो रुपया जो है इसके अंदर एप्लीकेशन पैसा चाहिए। सो एप्लीकेशन मतलब क्या हुआ कि जितने भी शेयर्स के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं आपको पर शेयर 2 रुपया देना पड़ेगा। तो 100 शेयर्स के लिए जो बंदा अप्लाई कर रहा है वो 2 रुपए के हिसाब से 200 रुपया देगा और 1 लाख शेयर्स जो अप्लाई कर रहा होगा वो एप्लीकेशन फॉर्म के साथ 2 लाख रुपया कंपनी को सबमिट करेगा। कंपनी के एंगल से अगर हम देखते हैं फ्रेंड्स, तो कंपनी के एंगल से सबसे पहला स्टेज आएगा रिसिप्ट ऑफ एप्लीकेशन मनी। तो कि सबसे पहला कंपनी के पास फॉर्म के साथ उसका पैसा भी आता है। तो इसके इफेक्ट को समझिए, पैसा कंपनी में आ रहा है, कंपनी के अकाउंट के अंदर पैसा जमा होगा, बैंक में पैसा डायरेक्टली जाएगा, कैश में ये ट्रांजेक्शन नहीं होता है जैसे मैंने आपको बताया था। तो डेबिट द रिसीवर के रूल्स के हिसाब से बैंक डेबिट हो जाएगा, तो कि पैसा आ गया, पैसा किस बात का आया, पैसा आया शेयर एप्लीकेशन का। तो एंट्री क्या बन गई, एंट्री बन गई है bank account debit to equity share या प्रेफरेंस शेयर, जो भी टाइप का शेयर होगा। मैंने यहाँ पे इक्विटी अज्यूम किया हुआ है।
अगर आपको नहीं क्वेश्चन में मेंशन किया होगा तो आप सिर्फ शेयर एप्लीकेशन लिखिए, इक्विटी या प्रेफरेंस लिखने का कोई कंपल्शन नहीं है। तो यहाँ पे आएगा bank account debit to equity share application account, ठीक है। ये हो गया एप्लीकेशन के अंदर का पहला स्टेज, ठीक है। शेयर अभी सिर्फ एप्लीकेशन फॉर्म आए हैं। अब कंपनी क्या करेगी, जितने भी फॉर्म आए हुए हैं जिनको शेयर्स देना है, अब वो सारे शेयर्स का जो एप्लीकेशन का पैसा है उसको अपने शेयर कैपिटल में ट्रांसफर कर लेगा। तो कि दस रुपए के शेयर में आप ऑलरेडी अप्लाई करते हो, दो रुपया दे चुके हो, आपका सिर्फ अब आठ रुपया और देना बाकी रह जाता है। तो इसको कहेंगे इक्विटी शेयर एप्लीकेशन, यानी जो अपनी एप्लीकेशन का पैसा दिया था अब कंपनी इसको ट्रांसफर कर रही है अपने कैपिटल का अकाउंट में। कैपिटल जो कि कंपनी का लायबिलिटी होता है, इसीलिए यहाँ पे इसको क्रेडिट इफेक्ट दिया गया है। तो दूसरी एंट्री होती है वो होती है ट्रांसफर की, ठीक है। क्या एंट्री बन जाएगी, equity share application account debit to equity share capital account. तो हमने क्या देखा, पहली एंट्री कौन सी रहेगी एप्लीकेशन के अंदर, रिसिप्ट यानी कि आर, ठीक है। और जो दूसरी एंट्री होगी वो होगी ट्रांसफर, यानी कि याद रखना है आपको टी। तो एप्लीकेशन के अंदर दो पहली जो एंट्री होगी वो होगी आर और वो होगी T. R stand for receipt and T transfer transfer, ठीक है। इसको याद रखना, हम लास्ट में इसको रिवाइज करेंगे। तो पहले स्टेज की एंट्री होगी R N T, that is receive and transfer, ठीक है। अब एप्लीकेशन के बाद कंपनी क्या करता है, कंपनी सारे एप्लीकेशंस को सिलेक्ट करता है, भाई कौन से कौन से अच्छे इन्वेस्टर जो हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। फिर वो क्या करता है, जितने भी शेयर्स अपने डिमांड किए वो सारे शेयर्स आपके नाम पे ट्रांसफर कर देता है, यानी ऑफिशियली वो आपको अपनी कंपनी का क्या बना लेता है, शेयर होल्डर। तो उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं अलॉटमेंट। तो हमारा दूसरा स्टेज जो है इसका नाम होता है Allotment stage. तो गाइस इसके अंदर भी दो स्टेप होगा, स्टेज यानी कि दो एंट्री होगी इसके अंदर, entry one and entry two. Application के अंदर पहले पहले रिसीव हुआ था, बाद में उस पैसे को ट्रांसफर किया गया कैपिटल अकाउंट में। तो कि जाहिर सी बात है, इमेजिन कीजिए पहले लोग अप्लाई करेंगे उसके बाद ही हम उनको शेयर्स दे सकते हैं। लेकिन अलॉटमेंट के अंदर ऐसा नहीं होता, आपके फॉर्म्स जो है वो ऑलरेडी कंपनी में आ चुके हैं। अब यहाँ पे कंपनी सबसे पहले डिमांड करेगा, उसके बाद आप कंपनी को पैसा पे करेंगे, ठीक है। आप इमेजिन कीजिए कि आपको कंपनी ने शेयर्स दे दिए, आपको ऑफिशियली उन्होंने डिक्लेयर कर दिया as the share holder of their company. तो कंपनी जब आपको डिक्लेयर कर देगा कि आज से हमने आपको शेयर्स अलॉट कर दिया है, you are the now share holder of the company, तो कंपनी उसके बदले भी आपसे कुछ पैसा मांगेगा। यहाँ पे ये बात याद रखना है कि कंपनी आपसे एक भी रुपया एक्स्ट्रा नहीं मांग रहा है। कंपनी वही दस रुपए का शेयर जो आपको बेच रहा था उसमें से दो रुपए एप्लीकेशन में ले चुका है, आठ रुपया वो आपसे और लेने वाला है, तो उसने आपको शेयर बेचे हुए हैं, ठीक है। तो अब वो क्या कर रहा है, बचे हुए आठ में से फॉर एन एग्जाम्पल दो रुपए आपसे ले रहा है या जो भी अमाउंट आपसे ले रहा है, उस पैसे को हम यहाँ पे कहेंगे अलॉटमेंट मनी या Allotment stage के अंदर पहला होगा डिमांड, क्योंकि एप्लीकेशन में तो आपने पहले फॉर्म के साथ पैसे देके अप्लाई कर लिए, अब कंपनी आपसे मांगेगा पैसा और फिर बाद में आप इसको पैसा पे करोगे। तो यहाँ पे कंपनी क्या कर रहा है, कंपनी आपसे पैसे अलॉटमेंट के डिमांड कर रहा है कि भाई अब आपको मैंने शेयर दे दिए, अब आप मुझे पैसा भी दे दीजिए, ठीक है। तो जितने शेयर आपने दिए होंगे, अप्लाई किए होंगे, उतने आपको कंपनी ने अलॉटमेंट दे दिया है, उतने के आपको शेयर होल्डर बना दिया गया है। तो फॉर एग्जांपल आपको 500 शेयर कंपनी ने दिया है, दो रुपए के हिसाब से एग्जांपल के तौर पे लेंगे तो हजार रुपए आपको कंपनी को इसको देना पड़ेगा। तो कंपनी यहाँ पे आपसे पैसा डिमांड कर रहा है। एंट्री क्या बन जाएगी? एंट्री बन जाएगी equity share allotment account debit to equity share capital. आपके अलॉटमेंट को पैसे को कंपनी अपने कैपिटल में ट्रांसफर करेगा। कैपिटल जो कि लाइबिलिटी होता है, इसके लिए यहाँ पे क्रेडिट इफेक्ट दिख रहा है। और अगर हम ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर अपना जो एप्लीकेशन का सेकंड एंट्री होता है, क्या एंट्री है? Equity share application to equity share capital. ठीक है, इस एंट्री को देख लिया आपने। यहाँ पर यही एंट्री को अगर ध्यान से देखेंगे तो कॉपी किया गया है, लेकिन एप्लीकेशन वर्ड के बदले यहाँ पे हटा के क्या लिख दिया गया है? अलॉटमेंट वर्ड लिख दिया गया है। यानी कि वही दो एंट्री है जो आगे आने वाला हर स्टेज में रिपीट होगी, पर उनका जो क्रोनोलॉजी है वो चेंज हो गया। फर्स्ट और सेकंड वाली जो एंट्री थी वो आगे चल के रिवर्स हो जाएगी। अब वहाँ पे सेकंड वाली जो एप्लीकेशन एंट्री है, यानी कि जो यहाँ पर ट्रांसफर की एंट्री थी, वो सेम एंट्री यहाँ पे आके अलॉटमेंट की बन जाती है। बट फर्क क्या है, वहाँ पे वर्ड लिखा गया था अलॉट एप्लीकेशन, यहाँ पे लिखा जाएगा अलॉटमेंट। तो यहाँ पे तो आपको कोई नया एंट्री रट्टा मारना ही नहीं है, बस पहले वही दो एंट्री के साथ में खेलना है। तो ये हो गया आपका डिमांड वाला स्टेज। ठीक है, अब डिमांड के बाद जैसे कंपनी ने आपको बोला कि हमें पैसा दे दो अलॉटमेंट का, आप आप कंपनी को पैसा दोगे, यानी कंपनी क्या करेगा, कंपनी उस पैसे को रिसीव करेगा। तो अपना अलॉटमेंट के अंदर दूसरी एंट्री कौन सी जाती है, रिसिप्ट ऑफ अलॉटमेंट मनी। ठीक है, अब इमेजिन करो आप कंपनी हो, पैसा मिल रहा है, पैसा कंपनी में आ रहा है, बराबर बैंक में पैसा जमा हो रहा है, डेबिट द रिसीवर, बैंक में आपके पैसा जमा हो गए, किस बात का पैसा आया, तो अलॉटमेंट का पैसा आ गया है, तो एंट्री क्या हो गई, bank account debit to allotment account. ठीक है, आप ज्यादा लोड लेने की जरूरत नहीं है। ये एंट्री कौन सी है, तो जो हमने एप्लीकेशन में नंबर वन एंट्री पास की थी, bank account debit to equity share application account, क्या कहा मैंने, bank account debit to equity share application, यहाँ पर यही एंट्री को रिपीट किया गया है, bank account debit to equity share application के बदले यहाँ पे हमने हटा के एप्लीकेशन क्या लिख दिया, अलॉटमेंट लिख दिया। मतलब सेम एंट्री, स्टार्टिंग की दो एंट्री अगर आपने याद कर ली तो पूरा स्टेज वाइज आप इसको आगे भी लिख सकते हो। तो क्या होगा, ये हो गया bank account debit to equity share allotment account. Application word को हटा के मैं क्या करता हूँ, अलॉटमेंट कर दे रहा हूँ, और पहले और दूसरे स्टेज में आके मैं उसकी क्रोनोलॉजी को चेंज कर देता हूँ, यानी वन टू के बदले टू वन कर देता हूँ। ठीक है, रिसीव और ट्रांसफर की जो एंट्री थी अब वो आगे चल के ट्रांसफर वाली एंट्री बन जाती है डिमांड, और रिसीव वाली वैसे की वैसी रहेगी। और आगे बढ़ते हैं, अब अलॉटमेंट के बाद क्या होता है, तो अलॉटमेंट के बाद अब आप ऑफिशियली कंपनी के शेयर होल्डर बन चुके हो, आपको शेयर सर्टिफिकेट जो है वो कंपनी की तरफ से इशू कर दिया गया है। ठीक है, अब जब जब कंपनी को और आगे फाइनेंस की जरूरत पड़ेगी, मेरे एग्जांपल को याद रखना, दस रुपए में आपने पहले दो रुपए एप्लीकेशन के वक्त दे दिया था और अलॉटमेंट देते हुए कंपनी ने आपसे दो रुपए लिया, चार रुपए आपने कंपनी से ले लिया, कंपनी ने आपसे छह रुपए बाकी। अब कंपनी चाहे तो उस छह रुपए को विद इन ईयर अलग अलग पार्ट्स में आपसे मांग सकता है। वो पूरा छह रुपए एक साथ में भी ले सकता है, छह रुपए के दो हिस्से करके तीन तीन रुपए या दो चार रुपए या एक पांच रुपए का करके भी दो पार्ट में ले सकता है। वो जितने भी पार्ट में इस पैसे को डिवाइड करेगा उस हर एक पार्ट को हम लोग बोलते हैं call, C A L L, call, ठीक है। तो हम इमेजिन कर लेते हैं इस एंट्री को समझने के लिए कि यहाँ की जो हमारी फर्म है उसने दो कॉल किए हुए, यानी उसने बचे हुए पैसे छह रुपए को दो हिस्से में मांगा, वो हिस्सा इक्वल होगा ऐसा कोई पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे इसके लिए मैंने अमाउंट नहीं मेंशन किए, तो वो तो क्वेश्चन क्वेश्चन के ऊपर डिपेंड करता है, हम कितने भी कॉल्स के अंदर पैसे को मांग सकते हैं। अब इमेजिन कर लो कि कंपनी ने थर्ड टाइम यानी तीसरी बार जो है आपसे पैसा मांगा हुआ है, एग्जांपल लेते हैं छह में से तीन रुपए आपसे कंपनी ने मांग लिया। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, तो यहाँ पे आपको कुछ नया नहीं पढ़ना है। जो आपने अलॉटमेंट में एंट्री मारी, अलॉटमेंट में जो एंट्री मारी थी वो एप्लीकेशन की रिवर्स थी। क्या एंट्री मारी थी आपने? सबसे पहला आपने देखो यहाँ पे क्या लिखा था, equity share allotment account debit to equity share capital account. इस एंट्री को याद कर लो, यहाँ पे फ़र्स्ट कॉल में लेकर आओ, अलॉटमेंट वर्ड को हटा दो, उसके बदले क्या लिख दो, equity share first call. Entry क्या बन जाएगी, equity share first call account debit to equity share capital. क्या देख रहे हैं हम कि entries are remaining the same, इसका जो वर्ड्स है स्टेज के हिसाब से चेंज हो रहा है। हम वही पहली वाली एंट्री को बार बार रिपीट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर भी पहले डिमांड होगा, ठीक है, और डिमांड के बाद में यहाँ पे क्या होगा, कंपनी पैसा मांगेगी तो आप कंपनी को पैसा दोगे, तो ये कौन सा स्टेज हो जाएगा, दूसरा वाला रिसीव स्टेज। यानी जैसे मैंने कहा था हर स्टेज के अंदर दो दो एंट्री। तो पहले याद करो एप्लीकेशन में क्या था, पहले था रिसीव और दूसरा था ट्रांसफर। फिर उसके बाद अलॉटमेंट में क्या हुआ, डिमांड और रिसीव। फ़र्स्ट कॉल में क्या हो रहा है, डिमांड एंड रिसीव। और आप देखेंगे तो वही एंट्री है, bank account debit to equity share application लिखा, फिर बाद में उसी को bank account debit to equity share allotment लिखा। अब उसी एंट्री को वापस से मैं क्या लिख रहा हूँ, bank account debit to share first call. देख लीजिए, यानी स्टेज के हिसाब से वो जो नाम है वो चेंज होता जा रहा है। पहले वो एप्लीकेशन था, फिर वो अलॉटमेंट था, फिर फ़र्स्ट कॉल है, वो आगे भी बढ़ता जाएगा, बट जो एंट्री है, जो बेसिक एंट्री है वो सेम है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो पैसा मिल रहा है, बैंक के अंदर जमा हो रहा है, बैंक अकाउंट डेबिट। किस बात का पैसा जमा हो रहा है, तो भैया कॉल मनी का पैसा जमा हो रहा है, इसको कहते हैं इक्विटी शेयर फ़र्स्ट कॉल। अब हमारे एग्जाम्पल के अंदर हम क्या करेंगे कि भाई जो तीन रुपया था कंपनी ने वो भी मांग लिया, तो पहले का दो, अलॉटमेंट का दो, फ़र्स्ट कॉल का तीन, सात रुपया टोटल हो चुका है। <clears throat> तीन रुपया और बाकी है। अब इमेजिन कर लो हमारी कंपनी ने वो लास्ट का तीन रुपया भी मांग लिया, तो शेयर तो दस रुपए का था। जैसे ही कंपनी लास्ट का तीन रुपया मांगेगी, भाई अब ये फाइनल कॉल हो जाएगा, तो कि इस पे आके आपका दस रुपया पूरा हो जाएगा और आपके जो शेयर्स है वो फुल्ली पेड अप हो जाएँगे।
ठीक है, पार्टली पेड अप क्या होता है, फुली पेड अप क्या होता है, ये टर्म्स को हम लोग हमारे पहले वीडियो में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो पूरा पैसा दे देने पे अब हमारा शेयर हो जाएगा फुली पेड अप, यानी हमारा लास्ट पैसा होता है, इसके आगे हमें कंपनी को कुछ भी देना नहीं है। तो इस कॉल को क्या कहेंगे, जो हमारा आखिरी कॉल होता है दोस्तों, तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे share second and final call. अब ये जरूरी नहीं सेकंड एंड फाइनल, ये थर्ड एंड फाइनल कॉल भी हो सकता है, फोर्थ एंड फाइनल कॉल भी हो सकता है, जैसे मैंने कहा सम पे डिपेंड करता है। तो मॉरल क्या निकल रहा है कि भाई जो भी आखिरी वाली एंट्री होगी वही अपनी फाइनल कॉल होगी। हमारे एग्जांपल के हिसाब से सेकंड स्टेज के अंदर पूरा पैसा मांग लिया जा रहा है, तो सेकंड स्टेज जो है वही हमारा फाइनल कॉल होगा। तो स्टेज का नाम क्या होगा, share second and final call. यहाँ पर भी सेम पैटर्न को फॉलो किया जाएगा, पहले डिमांड की एंट्री आ जाएगी और डिमांड के बाद में दूसरी एंट्री आ जाएगी आपकी रिसीव वाली। ठीक है, बात करें एंट्री की, तो जैसे शेयर फर्स्ट कॉल के लिए हमने क्या लिखा था, equity share first call to equity share capital. यहाँ पे हम क्या कर देंगे, equity share second and final call. ठीक है, लास्ट वाली है equity share second and final call to equity share capital. Entry is the same, stage के हिसाब से खाली नाम को बदल रहे हैं। तो आपको आठ आठ पंद्रह पंद्रह एंट्री नहीं रट्टा मारना है, सिर्फ दो एंट्री को आपको समझ के याद रखना है। रट्टा मारना भी गलत बात है, दो एंट्री को बस समझ के याद रखना है, आपको समझना है उसके कॉन्सेप्ट को कि क्यों डेबिट है क्यों क्रेडिट है। उसके बाद तो सारी एंट्री सेम हो जाएगी। यहाँ पे डिमांड के बाद फिर यहाँ पे वापस देखेंगे तो आगे देखो रिसीव की एंट्री आ जाएगी, and it is again the same entry, bank account debit to equity share second and final call. पहले हमने लिखा एप्लीकेशन, फिर हमने लिखा अलॉटमेंट, फिर हमने लिखा फर्स्ट कॉल, अब आ गया है सेकंड एंड फाइनल कॉल। ठीक है, तो ये हो गए आपके टोटल चार स्टेजेस में इसको मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। ये तीन स्टेज का भी सम हो सकता है, ये चार स्टेज का भी हो सकता है, पांच स्टेज का भी हो सकता है। यहाँ पे चार का एग्जांपल लिया गया है। तो ये तो हो गई हमारी बेसिक जनरल एंट्री। यहाँ पे सम सिलेबस नहीं खत्म होता, ये बेसिक एंट्रीज है, इसके अंदर फिर आगे वैरायटी ऑफ चेंजेस होगा और सम्स का जो लेवल होता है वो धीरे धीरे बढ़ता जाता है। Now this are the basic entries जो हर स्टेज में होती है। तो जब अगर आपको सम चालू करना है या आपको प्रैक्टिस करना है तो उसके पहले आपको बेसिक एंट्रीज की जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा और भी एंट्रीज होती है, लेकिन जो एक्स्ट्रा एंट्रीज होती हैं वो हमारे इन्हीं बेसिक एंट्रीज के अंदर थोड़ा बहुत चेंजेस करके लेकर आती हैं। तो इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करने से पहले आप एक होल्ड लेकर यहाँ पर पूरे पहले कॉन्सेप्ट को पढ़ लीजिए, एंट्रीज को लिखिए, या ये आपके टेक्स्ट बुक में भी अवेलेबल है। जब आप ये पूरे आठ एंट्रीज चार स्टेज के साथ में कंफर्टेबल हो जाएंगे, उसके बाद आप आगे इस वीडियो को रेज्यूम कर सकते हैं। और जिन्हें ये एंट्रीज ऑलरेडी आते हैं, जो हमारे दोस्त रिवाइज कर रहे हैं, तो हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम अलग-अलग कंडीशंस के अंदर क्या-क्या चेंजेस होता है हमारी इन आठों एंट्री के अंदर, उसको देखेंगे। तो what are the different entries, what are the different conditions, what are the changes, ये हम लोग इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। तो सबसे हम पहले तीन चीजें जो उनका मतलब समझ लेते हैं कि शेयर इशू एट पार, इसका मतलब क्या होता है। तो ये पार जो होता है, ये वर्ड है पी आर, इसका मतलब क्या होता है, हर शेयर की एक फेस वैल्यू होती है, जैसे मैंने आपको कई बार बताया हुआ है, हर शेयर का अपने खुद का फेस वैल्यू होता है। तो अगर हम लोग को कोई शेयर की फेस वैल्यू दस रुपया है और हम उसको दस रुपए में ही मार्केट में बेच रहे हैं, यानी face value is equal to the issue price of the share, उसको हम लोग बोलते हैं पार। इसको सीधी भाषा में क्या कहते हैं? इसको सीधी भाषा में कहते हैं भाव टू भाव देना, यानी जो कॉस्ट थी उसकी ओरिजिनल फेस वैल्यू ट्वेंटी रुपीज या टेन रुपीज, उसी रेट में हम आगे इसको इशू कर रहे हैं, ठीक है। अब दूसरा जो होता है वो होता है इशू एट premium. अच्छा, पार में इशू करने के लिए कोई स्पेसिफिक एंट्री की जरूरत नहीं होती। जैसे हमने आठ एंट्री पढ़ी है वो नॉर्मल एंट्री से वो पार करते हुए वैसी रहेंगी। पार का अगर सम होगा तो ऑटो एंट्री में कोई चेंजेस करने का जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप शेयर्स को premium में बेच रहे हो, अब ये premium क्या होता है कि भाई दस रुपए का शेयर है और आपकी कंपनी बहुत ही अच्छी परफॉर्मिंग कंपनी, अच्छे प्रॉफिट से, अच्छे प्रॉस्पेक्ट से आपकी कंपनी के, तो जाहिर सी बात है आप अपने दस रुपए का शेयर क्या करोगे, आप थोड़े ज्यादा रेट पे बेचोगे। यहाँ पे मैं एग्जांपल लेता हूँ कि मैं अपने दस रुपए के शेयर को बारह रुपए में बेच रहा हूँ, तो मैं कितना रुपया कंपनी लोगों से एक्स्ट्रा ले रहा हूँ, इन्वेस्टर से मैं ले रहा हूँ two rupees per share extra. ये जो मैं दो रुपया लोगों से एक्स्ट्रा ले रहा हूँ, इसी दो रुपए को क्या कहा जाता है, इसी दो रुपए को गाइस बोलते हैं premium. Premium, सिक्योरिटी premium या शेयर premium, तीनों नाम से इसको बुलाया जाता है। बट ये क्या होता है, ये बेसिकली वो एक्स्ट्रा पैसा होता है जो हम अपने इन्वेस्टर से मांगते हैं। और हम ये नॉर्मली premium में कब बेचते हैं, जब हमारी कंपनी का मार्केट में गुडविल जो है वो काफी अच्छा होगा। तो इसमें क्या चेंज हो जाएगा, इसमें एक तो ये ध्यान रखना होता है कि जो हम एक्स्ट्रा पैसा मांगेंगे वो हम नॉर्मली, मैं ये नहीं कह रहा हूँ ऐसे ही होगा, लेकिन नॉर्मली ऐसा होता है कि हम या तो एप्लीकेशन में उनको बोल देते हैं कि भाई मुझे दो रुपये एप्लीकेशन का दे दो और premium का जो है वो भी दो रुपया दे दो, ठीक है। या तो हम ये पैसा उससे एप्लीकेशन के वक्त मांग सकते हैं, या तो ये पैसा हम उसके साथ में अलॉटमेंट में मांग सकते हैं। ये क्वेश्चन में मेंशन होता है कि भैया जो दो रुपये एक्स्ट्रा लेना है वो कब मांगना है, एप्लीकेशन में मांगना है कि अलॉटमेंट में मांगना है। अब कुछ ना बोला होगा क्वेश्चन में, कहीं क्लियरिटी नहीं है कि कहाँ मांगना है, तो हम ये एज्यूम कर लेंगे कि जो एक्स्ट्रा दो रुपया है वो अलॉटमेंट यानी शेयर्स जब आपके नाम पे ट्रांसफर होते हैं, आपको शेयर सर्टिफिकेट इशू किया जाता है, उस स्टेज में आपसे दो रुपया लिया जाएगा, ठीक है। तो चेंजेस क्या होगा, तो जो मैंने आपको एंट्री सिखाया था डिमांड वाला, तो हम इमेजिन कर लेते कि भाई अलॉटमेंट में ही सब कुछ हो रहा है। तो देखो अलॉटमेंट की एंट्री मैंने तो आपको यही सिखाई थी, share allotment account debit to share capital account, ठीक है। अब आप ले रहे हो सामने वाले से premium, तो आपको क्या करना है कि भाई आप तो दस रुपए का शेयर बारह में बेच रहे हो, दो रुपए आप एक्स्ट्रा मांग रहे हो, तो बस आपको क्या करना है, इसी एंट्री के अंदर, ये आपकी वही डिमांड वाली एंट्री अलॉटमेंट की, उसके नीचे आपको ऐड कर देना है शेयर premium अकाउंट, जिसको सिक्योरिटी premium अकाउंट भी कहते हैं। यानी कि उस दो रुपए एक्स्ट्रा जो है उसको अलग से यहाँ पे शो करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो आपकी एंट्री क्या हो जाएगी, ये पुरानी entry share allotment to share capital, ये तो हमने सीख ही ली है। अब इसमें आपको एडअप करना पड़ेगा यहाँ पे क्रेडिट साइड में शेयर premium अकाउंट। क्रेडिट में क्यों, क्योंकि premium एक रिजर्व होता है और रिजर्व बैलेंस शीट के लायबिलिटी साइड में लिखा जाता है, लायबिलिटी बढ़ने से उसका क्रेडिट इफेक्ट होता है, ठीक है। ये आपकी इलेवेंथ की बेसिक एंट्रीज के बारे में। तो यहाँ पे याद रखिए, यहाँ पे शेयर premium को हमेशा क्रेडिट में लिखना है आपको।
ये हो गया। और अगर आपने समझो अलॉटमेंट में नहीं लिया, आपने एप्लीकेशन में पैसा मांगा हुआ था premium का, तो बस ये एप्लीकेशन जो वर्ड है यहाँ को आप फिट कर दीजिए, अलॉटमेंट को हटाइए, एप्लीकेशन लिख दीजिए। मतलब ये सेम एंट्री ऐसा भी हो सकता है, share application to share capital to share premium account, जब हम लोग ट्रांसफर की एंट्री मारेंगे तब आप ऐसा कर दीजिए। या अगर हम डिमांड में कर रहे हैं अलॉटमेंट वाले में, तो ये एंट्री को इस तरीके से भी पास कर दिया जाएगा। यानी ट्रांसफर और डिमांड के एंट्री के अंदर आपको सिर्फ ये शेयर premium वर्ड को ऐड करना है और यहाँ पे जितने भी एक्स्ट्रा पैसे आप ले रहे हैं उसको लिखा जाएगा। तो ये हो गया आपका second category, that is issue of shares at premium. Premium का उल्टा क्या होगा, कोई चीज अगर महँगी बिक रही है, कोई चीज अगर भाव डूबा बिक रही है, तो तीसरा लॉजिक बनता है कि भाई कोई चीज अपने रेंज से कम रेट में बिकेगी, यानी issue of shares at discount. तो अगर हम कोई शेयर को discount में बेचते हैं, ये भी मैंने अज्यूम किया कि नॉर्मली हम अलॉटमेंट में, यानी दस रुपए का शेयर भैया हम नौ रुपए में दे दे रहे हैं आपको, एक रुपये आपसे कम लेंगे, तो एक रुपया कहाँ कम लेंगे, हो सकता है हम एप्लीकेशन में आपसे कम ले लें या अलॉटमेंट में ले लें। नॉर्मली कोई भी कंपनी अलॉटमेंट के अंदर आपसे एक रुपया कम ले लेगी, या क्वेश्चन में कहीं नहीं लिखा होगा तो हम अज्यूम कर लेंगे premium की तरह कि भाई जो discount है वो हमारे इन्वेस्टर्स को Allotment stage में दिया गया है। तो Allotment stage की जो डिमांड की एंट्री थी, डिमांड की क्या एंट्री थी, डिमांड की एंट्री थी share allotment account debit to share capital, ठीक है। तो जैसे premium को क्रेडिट में लिखा हुआ था तो कि वो लाइबिलिटी में जाने वाला था, वैसे discount का डेबिट में लिखा जाएगा। याद रखना D for debit, D for discount. Discount का डेबिट में लिखा जाएगा तो कि discount देने से कंपनी का नुकसान होगा, debit all expenses and losses. और शेयर बेचते वक्त जो discount होता है उसको एज अ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर यानी deferred revenue expenditure, capital expenditure भी कहते हैं उसको, इस discount को बैलेंस शीट के एसेट साइड में लिखा जाता है। ये ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में नहीं बट थोड़े हायर लेवल पे आएँगे तो आपको समझ में जाएगा। फिलहाल आप अगर को याद करना है तो आप छोटा सा एग्जांपल लेके याद कर लीजिए, भाई debit all expenses and losses, discount देने से कंपनी का नुकसान हो जाएगा, इसके लिए कंपनी जो है discount को डेबिट में लिख रही है। एक्चुअल में इन एक्चुअल में इसको एसेट में लिख के हर साल इसको राइट ऑफ किया जाता है, बट मैं आपको समझाने के लिए इजी तरीके से बता रहा हूँ। तो वही डिमांड की एंट्री के अंदर आप D for discount, D for debit में लिख दीजिए, ठीक है। और ये अगर premium का सम होगा तो क्रेडिट में शेयर premium लिख दीजिए, बात खत्म, आपका एक ही एंट्री। उसी डिमांड के एंट्री के अंदर आपको चेंजेस करना है, पूरे सम में कोई चेंजेस नहीं होगा। बाकी जितनी फ़र्स्ट कॉल सेकंड कॉल है कहीं पर भी कोई भी चेंज नहीं होने वाला है। The only change in the entire sum will be at the stage of allotment, वो भी डिमांड के अंदर आपको discount एंट्री को लिखना है। बाकी इसको मैं प्रैक्टिकल भी जब हम लोग सम करेंगे तो भी मैं आपको इसको डिटेल में जरूर बताऊँगा, ठीक है। तो ये एक एक्स्ट्रा चेंज हो गया जो हमारे पिछले आठ एंट्रीज के अंदर आ सकता था। उसके अलावा यहाँ पे और बहुत सारे चेंजेस हैं जो हम लोग अपने और सेकंड वीडियो और थर्ड वीडियो के अंदर इसको और डिटेल में समझेंगे। तो फिलहाल आप इस वीडियो को एंड कीजिए और सारे एंट्रीज को लिख कर उसको पढ़ने का, समझने का कोशिश कीजिए। पहले दो एंट्रीज को समझ लीजिए, ये एप्लीकेशन वाली जहाँ पे पहले रिसीव और बाद में ट्रांसफर है, उस क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर को बाद में चेंज करके allotment first call second call की एंट्रीज को आप कर सकते हैं। फिर उसके बाद जब आपको आठ एंट्री याद हो जाएगी तो आप यही करिए कि अगर आप शेयर को पार में बेचेंगे तो भाई सब में कोई चेंजेस नहीं होगा, ठीक है। तो क्या एंट्रीज को डिजाइन ही पार के हिसाब से किया गया।
सम को premium में बेचेंगे तो बस आपको डिमांड स्टेज के अंदर या एप्लीकेशन है तो ट्रांसफर स्टेज के अंदर आपको क्रेडिट साइड में premium का कॉलम ऐड करना है। या अगर आप इसी चीज को या discount में दे रहे हैं तो आपको अलॉटमेंट के डेबिट साइड में discount को एडअप करना है। तो पहले आप इतनी चीजों को रिवाइज कर लीजिए, इसको अपनी तरह से परफेक्ट कर लीजिए। फिर इसके सेकंड पार्ट जो वीडियो होगी journal entries की, उसके अंदर हम इसके और भी बहुत सारे चेंजेस होते हैं, इसके और स्टेजेस तो नहीं होंगे बट इसके बहुत सारे डिफरेंशिएशन है, उसको हम उसके अंदर सीखेंगे। हम ट्राई करेंगे अपनी थर्ड या फोर्थ वीडियो में यहाँ से हम लोग प्रैक्टिकल सम भी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बुक से एक एक करके सॉल्व करना चालू कर देंगे। तो आप रिवाइज करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, एक वीडियो को थरो करने के बाद ही सेकेंड वीडियो पे जंप आउट कीजिए, ठीक है। तो keep revising, keep practicing guys, and all the best. Thank you so much.